Hello students, today discuss morphology of flowering plant. अगर हम मार्फोलॉजी ऑफ flowering plant की बात करें तो what is a morphology? Morphology means होता है जब हम लार्ज डाइवर्सिटी की किसी एक्सटर्नल स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो इसे हम जो है मार्फोलॉजी बोलते हैं। मार्फोलॉजी में प्रेजेंट क्या होता है? Root, stem, leaf, flower and fruit, ये सारी चीज़ें जो है मार्फोलॉजी में प्रेजेंट होती हैं। अगर हम बात करें किसी वेरियस डिफरेंट पार्ट की जो एडाप्टेशन के लिए होता है प्लांट के लिए, तो इसमें तीन चीज़ें होती हैं। First is a habitat, habitat, various habitat and protection, climbing, storage. Adaptation to various habitat के लिए जो है हमें तीन चीज़ें चाहिए, एक प्रोटेक्शन चाहिए, क्लाइंबिंग चाहिए और स्टोरेज। इसको आप ट्रिक वाइज पीसीएस से याद कर सकते हो। फिर उसके बाद अगर हम बात करें फर्स्ट, इसमें जो है फर्स्ट पार्ट जो है वो है द रूट. रूट की बात करते हैं तो रूट जो होता है ये मेजोरिटी होती है इसके डाइकोटिलेडन प्लांट में, ये डायरेक्ट इलोंगेटेड होता है रेडिकल से जो फॉर्मेशन करता है प्राइमरी रूट का, ठीक है। अगर हम लैटरल रूट की बात करेंगे तो लैटरल रूट जो होता है वो सेवरल ऑर्डर में होते हैं, जिनको हम जो है सेकेंडरी या फिर टर्शियरी रूट बोलते हैं, सेकेंडरी या टर्शियरी रूट। अगर हम बात करें द टैप रूट सिस्टम का, तो टैप रूट सिस्टम जो होता है वो मस्टर्ड प्लांट में देखा जाता है, जनरली मोनोकॉटिलेडन्स प्लांट में। फाइब्रस रूट की बात करें तो इसमें वेट प्लांट या डाइकॉटिलेडन प्लांट को देखा जाता है। और अगर हम बात करें एडवेंटेशियस रूट का, तो adventitious root monstera, banyan tree, grass, इन सब में पाया जाता है। तो रूट ये चीज़ पता चला कि रूट जो होता है वो तीन टाइप के होते हैं, एक होता है tap root system, fibrous root system and adventitious root system. अगर हम बात करें टैप रूट सिस्टम का, तो टैप रूट सिस्टम के एग्जाम्पल जो हो गए वो हो गया टर्निप, कैरेट एंड मस्टर्ड होता है व्हीट, ये हो गया फाइब्रस रूट। और एडवेंटेशियस रूट की बात करें तो एडवेंटेशियस रूट के एग्जाम्पल्स हो गए grass, monstera, banyan tree and sweet potato. तो ये आपके जो है तीनों एग्जाम्पल्स हो गए fibrous root system, adventitious root system and tap root system. अगर हम मेन फंक्शन की बात करें कि रूट का मेन फंक्शन क्या है, तो the main function of the root system are absorption of water and minerals from the soil. जो मेन फंक्शन होता है रूट का वो जो है वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है और मिनरल्स का भी एब्जॉर्प्शन होता है, कहाँ से? सॉइल से। अगर हम प्लांट पार्ट्स की बात करें तो ये स्टोरेज रिजर्व फूड मटेरियल कर होता है और सिंथेसिस करता है प्लांट, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर्स को सिंथेसिस करता है।
अब हम आगे अगर बात करें रीजन ऑफ रूट, तो रीजन तीन होते हैं रूट के। एक होता है maturation, elongation and meristematic activity. इसका याद करने का तरीका ये है कि ये सीरीज में कभी-कभी आपसे पूछ लेता है, तो सिंपल सा याद रखो कि इंसान जो है मैच्योर होते हैं हेड से, और उनकी जो लेंथ होती है वो कहाँ से होती है, मिड पॉइंट जो होता है, जैसे आपका पेट हो गया, पैर हो गया, यहाँ से लंबा होता है आदमी। और जो मेरिस्टेमेटिक मतलब हो गया पैर वाला रीजन, जिसको हम लोग जो है मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी बोलते हैं। तो ऐसे ही आप यहाँ पर जो है प्लांट के लिए भी याद कर सकते हो कि जो मैचुरेशन, अब इसमें कंफ्यूजन यही होता है कि मैचुरेशन ऊपर है या फिर इलोंगेशन ऊपर है या फिर मेरिस्टेमेटिक ऑर्डर पूछता है आपसे, तो याद कर सकते हो कि रूट हेयर, हमारे बाल जो है सर में पाए जाते हैं, तो रूट हेयर भी जो है ऊपर होगा, और ऊपर की तरफ कौन होगा, मैचुरेशन होगा। फिर उसके बाद आता है इलोंगेशन, और फिर हमारा आता है कौन सा, रूट कैप, जिसको हम लोग जो है रीजन ऑफ मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी भी बोलते हैं। तो रूट कैप जो है नीचे की तरफ पाया जाता है और ये मेरिस्टेमेटिक एक्टिविटी भी प्रेजेंट होती है। अगर हम बात करें रूट हेयर की, तो रूट हेयर जो होता है इसका वर्क होता है absorption of water and minerals from the soil. अगर हम बात करें रूट कैप का, तो रूट कैप जो होता है ये थंबेल लाइक स्ट्रक्चर होता है, इसका जो स्ट्रक्चर होता है वो थंबेल लाइक होता है, जबकि हमारा जो रूट हेयर होता है ये कैसा होता है, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है। कैसा होता है, thread like, thread like, T H T H R E A A D, तो ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होता है जो है रूट हेयर। और रूट कैप कैसा होता है, रूट कैप जो है आपका कैसा होता है, थंबेल लाइक स्ट्रक्चर होता है। ठीक है, तो ये आपका हो गया root region of elongation, maturation and meristematic root के। अब हम बात करते हैं मॉडिफिकेशन ऑफ रूट, रूट का मॉडिफिकेशन। तो रूट की जब हम मॉडिफिकेशन की बात करते हैं तो कुछ चेंजेज होती हैं इनके शेप में, स्ट्रक्चर में, जो मॉडिफाई करते हैं फंक्शन को। अगर हम बात करें इसके, तो इसका जो मेन फंक्शन होता है वो होता है absorption and conduction of water and minerals, और इनका वर्क होता है support storage of food and respiration का। तो ये जो है स्टोरेज का भी काम करते हैं। अगर हम बात करें बनियान ट्री में, तो बनियान ट्री की जब हम बात करते हैं तो बनियान ट्री में कौन सा रूट पाया जाता है, तो बनियान ट्री में हम लोग जो है प्रॉप रूट पाए जाते हैं। और जो आपका स्टेम ऑफ मेज होता है, मेज और शुगर केन का जो स्टेम होता है उसमें अगर बात करें तो उसमें जो है स्टिल्ट रूट पाया जाता है। तो यहाँ पर जो है बनियान ट्री और stem of maize and sugar cane कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो यहाँ पर जब हम राइजोफोरा की बात करते हैं तो राइजोफोरा जो होता है ये स्वैम्पी एरियाज में पाए जाते हैं, ये भी एक रूट का ही फॉर्म है। तो ये।
ऑक्सीजन में हेल्प करते हैं रिस्पायरेशन के लिए। अगर हम बात करें यहाँ पर जैसे एग्जांपल की, तो यहाँ पर जो है आपका asparagus, turnip, carrot, sweet potato. यहाँ पर अगर बात करें जैसे एस्पैरगस, टर्निप, कैरेट और स्वीट पोटैटो, ये जो है सभी जो है स्टोरेज का काम करते हैं। लेकिन जो न्यूमेटोफोर्स होते हैं ये आपका जो है किसका काम करते हैं, रिस्पायरेशन का काम करते हैं। तो ये आज आपका हमने जो है बता दिया पूरा the root system और उसके एब्जॉर्प्शन वर्क। नेक्स्ट टर्म पे हम बताएंगे आपको जो है the stem. तो आज के लिए इतना ही, और इसमें कोई डाउट हो तो आप पूछिए उसको। Thank you.